मतगणना से पहले आए एग्जिट पोल ने हिमाचल में भाजपा और कांग्रेस दोनों दलों को उलझा दिया है। दो एग्जिट पोल जहां विपक्षी दल कांग्रेस की तरफ गए हैं, वहीं अन्य ने भाजपा की ही दोबारा सरकार बनती हुई दिखाई है। इससे अब दोनों दलों में असमंजस हो गया है और अंतिम नतीजे के लिए 8 दिसंबर की मतगणना का इंतजार है। दरअसल एग्जिट पोल सामान्य तौर पर हिमाचल में सरकार को लेकर स्पष्ट पूर्वानुमान बताते रहे हैं, लेकिन इस बार एग्जिट पोल भी कंफ्यूज हैं। कांग्रेस के जो नेता एग्जिट पोल से पहले एक तरफा जीत के दावे कर रहे थे, उनको भी अब लग रहा है कि कहीं बाजी उलट न पड़ जाए। लगभग यही स्थिति भाजपा की है। भाजपा ने इस बार हिमाचल में चुनाव रिवाज बदलने को लेकर लड़ा था। ऐसे में अधिकांश एग्जिट पोल ने बेशक भाजपा की सरकार बनाई हो, लेकिन कुछ एग्जिट पोल कांग्रेस के पक्ष में भी गए हैं। पार्टी को यह पता है कि ओल्ड पेंशन के मामले में उसे वोट का नुकसान हुआ है, लेकिन इस नुकसान का आंकलन पहले से था और इसकी रिपोर्ट भी भाजपा हाईकमान को दी गई थी। इसके बावजूद प्रधानमंत्री कार्यालय ने ओल्ड पेंशन के मामले में हाथ ना डालने की हिदायत दी थी। अब सारा दारोमदार कल की मतगणना पर टिका है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी कह चुके हैं कि ओल्ड पेंशन के मुद्दे से भाजपा को नुकसान हुआ है और इस नुकसान का एहसास पहले से था। इस मसले पर एडवांस में पार्टी को रिपोर्ट दी गई थी। मुख्यमंत्री का यह भी कहना है कि अकेला राज्य इस फैसले को नहीं ले सकता था, इसीलिए कांग्रेस ने ओल्ड पेंशन को एक रेडीमेड हथियार की तरह इस्तेमाल किया है। ये राजनीतिक मुद्दा नहीं था, फिर भी सत्ता हथियाने के लिए इस मुद्दे का इस्तेमाल करने की कोशिश हुई। खैर, OPS का कितना नुकसान भाजपा को होगा ये तो कल पता चलेगा। आपको ये भी बता दें कि कल मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर अपने चुनाव क्षेत्र सराज नहीं जा रहे और शिमला से ही चुनाव नतीजों के बाद की परिस्थितियों की निगरानी करेंगे। वे शिमला में बनाए जा रहे कंट्रोल रूम में रहेंगे और यदि जनादेश भाजपा के अनुसार नहीं आया तो प्लान बी को लागू करने पर विचार करेंगे। दूसरी तरफ कांग्रेस ने भी अपने सभी प्रत्याशियों को अपने चुनाव क्षेत्र में मतगणना की निगरानी करने को कहा है और नतीजे के बाद ये तय होगा कि अगली कार्य योजना क्या होगी। यदि कांग्रेस को पूर्ण बहुमत आ गया तो विधायकों को हिमाचल से बाहर ले जाने की आवश्यकता शायद ना पड़े। 8 दिसंबर को सुबह 8 बजे मतगणना शुरू हो रही है और पोस्टल बैलेट की काउंटिंग से ही नई सरकार को लेकर संकेत मिल जाएंगे। कांग्रेस में सबसे बड़ा झगड़ा तो मुख्यमंत्री पद का है, वहीं बागी भी इस बार पासा पलट सकते हैं। मुख्यमंत्री ये भी मान चुके हैं कि बागियों ने पार्टी का नुकसान जरूर किया है। अब कितना असर बागी चुनावों में डालेंगे ये तो कल ही पता चलेगा।